हेलो दोस्तों, study Glows में आपका स्वागत है। तो कैसे हो दोस्त? बढ़िया ही होगे, सब मेहनत कर रहे होगे, पढ़ाई कर रहे होगे। तो अपनी wildlife sanctuary की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम आज पांच और wildlife sanctuaries देखेंगे india की। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कोटिगांव wildlife sanctuary. सबसे पहले आप इसका मैप देखिए, ये देखिए, ये है काटिगांव wildlife sanctuary. इसका लोकेशन कहाँ है? ये गोवा में है। साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट के कानाकोना तालुका में ये wildlife sanctuary जो है लोकेटेड है। और इस wildlife sanctuary को स्टैब्लिश किया था 1968 में, ठीक है। तो ये कानाकोना तालुका में लोकेटेड है, ठीक है। तो ये कानाकोना तालुका में लोकेटेड है साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और इसको 1968 में स्टैब्लिश किया गया था। यहाँ पे आपको बहुत घने जंगल दिखाई देंगे, टॉल ट्रीज दिखाई देंगे, और यहाँ पे आपको moist deciduous forest, semi evergreen forest, evergreen forest ये सब दिखाई देगा, ठीक है। एनिमल्स देखते हैं। फ्लाइंग स्क्वायरल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, slender loris, Indian pangolin, mouse deer, four horn antelope, Malabar pit viper, hump nosed pit viper, white bellied woodpecker, Malabar trogon, velvet fronted nuthatch, heart spotted woodpecker, speckled piculet, Malayan bittern, draco, इसको फ्लाइंग लिजर्ड भी बोलते हैं, golden back gliding snake, Malabar tree toad, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। अब हम देखें नेत्रावली wildlife sanctuary. सबसे पहले इसका मैप देखिए, ये देखिए, ये है नेत्रावली wildlife sanctuary. ये संगम तालुका के वरलेम में लोकेटेड है, ठीक है। तो ये संगेम तालुका के वरलेम में लोकेटेड है और ये wildlife sanctuary जो है गोवा में है, ठीक है। ये देखिए, संगम तालुका के वरलेम में लोकेटेड है और गोवा में है ये wildlife sanctuary. ये wildlife sanctuary जो गोवा में है। उसके बाद ये एडजेकेंट है डंडेली अंशी टाइगर रिजर्व से, जो कि है कर्नाटक में ईस्टर्न साइड से। काटिगांव wildlife sanctuary से, जो कि है गोवा में, अभी हमने देखा था साउदर्न साइड से। Bhagwan Mahavir sanctuary and Mollem national park से, जो कि है नॉर्दर्न साइड में, और ये सारे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, ठीक है। और मडई wildlife sanctuary और भीमगढ़ wildlife sanctuary से भी एडजेकेंट है ये, जो कि है कर्नाटक में। अब हम देखते हैं यहाँ पे एनिमल्स देखते हैं। यहाँ पे आपको गौर मिलेगा, मलाबार जायंट स्क्वायरल मिलेगा, फोर हॉर्न्ड एंटीलोप मिलेगा जिसको चौसिंगा बोला जाता है, लेपर्ड, ब्लैक स्लॉथ बियर और बहुत सारे जानवर यहाँ पे मिलते हैं। इतने तो जानवर याद नहीं रख पाओगे। अभी मैं एक सीरीज लेके आऊंगा तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको पढ़ाऊंगा, बस वही पढ़ लेना, बहुत है आपके लिए। बर्ड्स यहाँ पे देखिए, rare Malayalam night heron, Nilgiri wood pigeon, great pied hornbill, grey headed bulbul, white bellied blue fly catcher, ये सब आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को मिलेंगी। अब हम देखते हैं महादी wildlife sanctuary. देखिए महादी wildlife sanctuary का जो एरिया है ये 208.5 किलोमीटर में फैला हुआ है। ये एक प्रोटेक्टेड एरिया है और ये गोवा में लोकेटेड है, वेस्टर्न घाट्स में, ठीक है। वेस्टर्न घाट्स में है ये गोवा में, और ये नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ठीक है, सतारी तालुका में वल, वालपोई टाउन के पास, वालपोई टाउन के पास सतारी तालुका में लोकेटेड है, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट में। अब देखिए यहाँ पे आपको, और यहाँ पे आपको वज्र साकला वाटरफॉल और विरदी फॉल जो है देखने को मिलेगी, जो कि है चोरला घाट रीजन में, ठीक है, चोरला घाट रीजन में है। अब यहाँ पे एनिमल्स देखिए, tiger, Indian black panther, sloth bear, gaur, barking deer, sambar deer, leopard, ruddy mongoose, Asian palm civet, small Indian civet, dhole, jungle cat, mouse deer, wild boar, Indian hare, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। अब देखेंगे, देखेंगे टल्ले वैली wildlife sanctuary. पहले आप इसका मैप देखिए, देखिए ये टल्ले wildlife sanctuary है, ठीक है। ये कहाँ पे है? ये है अरुणाचल प्रदेश, प्रदेश में। ये अरुणाचल प्रदेश में है टल्ले wildlife sanctuary, जो कि है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। अरुणाचल प्रदेश हमारा है नॉर्थ ईस्टर्न में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, बहुत खूबसूरत स्टेट है यार। जब आप upsc या कोई भी अपने जो आप जिस जॉब की तैयारी कर रहे हो, जब क्रैक करना तो ये इन सब जगहों पर जरूर जाना, ठीक है। तो इसको स्टैब्लिश किया था 1995 में और ये 337 किलोमीटर में फैला हुआ है ये wildlife sanctuary, ठीक है। तो यही सब है, देखिए मैंने बता दिया अरुणाचल प्रदेश में है, 1995 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और इसको टल्ले वैली wildlife sanctuary भी बोलते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ पे आपको जानवर कौन कौन से मिलेंगे, giant squirrel, Indian muntjac, Asian palm civet, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। देखिए जितना मैं ये आपको पढ़ा रहा हूँ wildlife sanctuary में, इतना मोर देन इनफ है, इतना इनफ है, इतना पढ़ लेना, खासकर लोकेशन इसके बस पढ़ लेना काफी है आपके लिए, क्योंकि upsc ज्यादातर नेशनल पार्क से क्वेश्चन उठाता है, wildlife sanctuary से मुश्किल से एक क्वेश्चन या एक ही क्वेश्चन पूछता है, उससे ज्यादा पूछता नहीं, ज्यादातर वो नेशनल पार्क से ही क्वेश्चन उठाता है, ठीक है। तो नेशनल पार्क मैंने पूरी सीरीज कवर करवाई है, आप उसको जाके देखिएगा और उसकी पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा अपनी वेबसाइट पे। अभी हमारा थोड़ा टेक्निकल इशू है वेबसाइट पे, तो अभी जैसे ही वो सॉल्व होता है तो तुरंत पीडीएफ आपको डेली बेसिस पे मिलना शुरू हो जाएंगी। तो आपको रिवर्स की भी पीडीएफ प्रोवाइड करवानी है और आपको मुझे नेशनल पार्क की भी पीडीएफ प्रोवाइड करवानी है। आप हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो अब देखिए दूसरे, ये देखिए आखिरी है पाबितोरा wildlife sanctuary. देखिए ये है पहले इसका मैप देखिए, पाबितोरा wildlife sanctuary जो है आसाम में है। आसाम के मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट में ब्रह्मपुत्र रिवर के साउदर्न बैंक में ये wildlife sanctuary जो है लोकेटेड है, ठीक है। तो मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट में ब्रह्मपुत्र रिवर के साउदर्न बैंक में ये लोकेटेड है और ये आसाम में है। ये wildlife sanctuary जो है आसाम में है। ये देखिए मैंने बता दिया है आसाम में है ये wildlife sanctuary. इसको 1997 में डिक्लेयर किया था wildlife sanctuary के तौर पे और 38.85 किलोमीटर का एरिया है इसका। और ये इंडियन राइनोसोरस को ग्रासलैंड और वेटलैंड हैबिटेट प्रोवाइड करवाता है। पाबितोरा wildlife sanctuary में लार्जेस्ट इंडियन राइनोसोरस पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे सबसे ज्यादा राइनोसोरस पॉपुलेशन देखने को मिलती है india में, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए इस wildlife sanctuary में आपको 15 ग्रास स्पीसीज देखने को मिलेंगी, जिसमें साइनोडन dactylon, whipgrass, vetiver, ribbon grass, Phragmites karka, southern cut grass और सिंगलाल ग्रास। ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो कि बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना याद भी नहीं कर पाओगे, वर्ड्स टफ है तो उसको याद नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैमल्स देखिए आपको गोल्डन जैकॉल, वाइल्ड बोर और फेरल, और water buffalo, barking deer, Indian leopard, rhesus macaque, ये आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। तो ये दोस्तों पूरा लेक्चर था, मैंने आपको wildlife sanctuary 5 आज बताई है। अगले लेक्चर में आपको 5 wildlife sanctuary और बताएंगे और जल्दी से जल्दी ये जो सीरीज है 6 या 7 दिन में कवर करवा दूंगा, ताकि आपको मोर देन इनफ टाइम मिले इसको रिवाइज करने के लिए। और इसकी पीडीएफ भी मैं कंबाइन करके आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड करवा दूंगा, नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो यही लेक्चर था दोस्तों, अगली वीडियो के साथ बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।